लड़कियों को सुरक्षित रखो, अपनी लड़कियों को संस्कारित करो, अपने घर में हत्यार रखो, कुछ नहीं, तो सबजी काटने वाला चाकुजर अतेज रखो, इस पश्ट बोल रही हूँ, कि हमारे घरों में भी सबजी काटने के लिए अत्यार तेज होना चाहिए, उन्होंने चाकु से हमारे हर्शा को गोदा था, उन्होंने चाकु से हमारे वीरों को, हिंदू वीरों को, बजरंदल के कारकरता, भाजबा के कारकरता, युमा मोर्चा के कारकरता, उन्हों को गोदा है, काता है, तो हम भी सबजी काटने वाले चाकुओं को जरतेज रख लें, पता नहीं कब कैसा मोका आए, तो जब हम, जब हमारा सबजी अच्छे से कटेगी, तो निश्चित रूप से दुस्मनों के मूबी और सिर भी अच्छे से कटेंगे, और आत्मरक्षा का तो सब को अधिकार है अगर हमारे देश में, हमारे घर में घुश करके कोई आता है, आक्रमन करता है, तो आक्रमन का उत्तर देना भी हमारा करतब है, और यदि हमारी मान मर्यादा पर कोई आक्रमन करता है, तो उसका जबाब भी देना हमारा अधिकार है,